Hello everyone and welcome back. So आज का हमारा टॉपिक है picture Composition या picture Discription. तो class 1 class 2 से बच्चों को picture Composition सिखाया जाता है। picture Composition में करना क्या होता है, तो बच्चों को इस तरह का एक पिक्चर मिलता है जिसके ऊपर से उनको कुछ चार पांच सेंटेंसेस लिखने होते हैं। तो ये आप कैसे सिखा सकते हो बच्चों को, picture Composition करते समय बच्चे को क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए ताकि वो इजीली सेंटेंसेस फ्रेम कर पाए, सेंटेंसेस लिख पाए, तो उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो ये जो पिक्चर है ये बच्चों की ही English Grammar की टेक्स्ट बुक से मैंने लिया है। मोस्टली मैंने ये देखा है कि एग्ज़ाम के टाइम पे भी कोई ना कोई उनको पिक्चर उन्हीं की English Grammar की बुक से मिलता है, तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि उनकी जो टेक्स्ट बुक में या फिर grammar की इस तरह की बुक में जितने भी पिक्चर इस तरीके के हो जिसके ऊपर कुछ चार पांच सेंटेंसेस लिख पाए उसके ऊपर मैं प्रैक्टिस करवा दूँ, ताकि अगर इनमें से कोई एग्ज़ाम के टाइम में उनको पूछा जाता है ता, तो वहाँ पे उनको सेंटेंसेस फ्रेम करना ईजी रहेगा। तो इस वीडियो में हम इस पिक्चर के बारे में बात करेंगे। इस पिक्चर के थ्रू हम बच्चों को कैसे चार पांच सेंटेंसेस लिखना सिखा सकते हैं। तो पहले हम बात करेंगे कुछ पॉइंट्स के बारे में जो बच्चे को याद रखने चाहिए picture Composition करते समय। तो हमारा पहला पॉइंट क्या है, पॉइंट नंबर वन क्या है कि पहले बच्चे को क्या करना चाहिए, बच्चे को ऑब्जर्व करना है कि पिक्चर के अंदर एक्चुअली हो क्या रहा है। उसके बाद जो भी चीज़ें हो रही है सेंटेंसेस फ्रेम करते समय वो यूज़ करेंगे, यूज़ ऑफ is या फिर आर प्लस जो भी वो वर्ब यूज़ करेंगे उनके पीछे होगा I N G. जो भी is are या उसके बाद में जो भी मेन वर्ड उनका होगा उसके पीछे उनको I N G लगाना है। मतलब कि ये जो सेंटेंसेस हम लिखेंगे वो लिखेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस के अंदर। दूसरा पॉइंट हमारा क्या है कि यूज़ ऑफ प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन क्या होता है, हम जो यूज़ करते हैं इज़, हम जो यूज़ करते हैं on, in, under, near, behind, ये सारे वर्ड का उनको ध्यान से यूज़ करना चाहिए। तीसरा पॉइंट है यूज़ ऑफ पंक्चुएशन। ये बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है पंक्चुएशन यूज़ करना। जैसे कि सेंटेंस हम स्टार्ट करेंगे तो ऑलवेज हम कैपिटल लेटर से स्टार्ट करेंगे। सेंटेंसेस जब एंड होते हैं तो ऑलवेज हमें फुल स्टॉप रखना भूलना नहीं है। बच्चे अक्सर गलती करते हैं class 1 class 2 में, वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट करना भी भूल जाते हैं, फुल स्टॉप लगाना भी भूल जाते हैं। तो ये आप बच्चे को ज़रूर से बताइए कि आप, आपको ये चीज़ें बिल्कुल नहीं भूलनी है, कैपिटल से ही स्टार्ट करना है, एंड भी हम फुल स्टॉप से ही करेंगे, is on under का अच्छे से यूज़ करेंगे और जो भी is are के बाद हम जो भी वर्ड यूज़ करेंगे उसके पीछे हम I N G लगाएंगे। तो इस तरीके से प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस में हमें कुछ सेंटेंसेस फ्रेम करने हैं। तो सबसे पहले आप बच्चों को पूछ सकते हैं कि इसमें वो क्या देख रहे हैं, क्या चीज़ें वो देख रहे हैं, क्या चीज़ें वो ऑब्जर्व कर रहे हैं, वही उनके आंसर है, वही चीज़ें उनको, अ, लिखनी है, English में लिखनी है। तो सबसे पहले हमारा सेंटेंस क्या हो सकता है, तो पहले हम लिख सकते हैं कि जैसे कि, अ, सबसे पहले हम क्या ऑब्जर्व करेंगे कि ये पिक्चर किसका है, तो किस चीज़ से रिलेटेड है ये पिक्चर, पार्क का है, प्लेग्राउंड है। तो प्लेग्राउंड का स्पेलिंग में भी हो सकता है कि बच्चे को ना आ रहा हो, तो आप क्या लिख सकते हो कि this is a beautiful picture of a park. Park का पिक्चर हो सकता है या फिर, आ, कोई पॉन्ड का पिक्चर, कोई कैनल का पिक्चर हो सकता है। मोस्टली प्लेग्राउंड का पिक्चर बच्चों को दिया जाता है। तो इस तरीके से वो उनका पहला सेंटेंस होता है कि this is a beautiful picture of a park. तो ये एक पार्क का पिक्चर है, या फिर आप सिर्फ शॉर्ट में भी लिख सकते हो अगर आप class 1 के बच्चों को सिखा रहे हो तो this is a park या this is a picture of park. Sentence को थोड़ा सा बड़ा करने के लिए आप इस तरीके से beautiful picture of a park इस तरह के वर्ड यूज़ कर सकते हो। Then हमारा दूसरा सेंटेंस क्या हो सकता है कि अभी हमें और चीज़ें ऑब्जर्व करनी है कि यहाँ पे क्या हो रहा है, क्या एक्शन हो रही है, क्या एक्टिविटी हो रही है। तो यहाँ पे दो बच्चे हैं, एक के पास बॉल है, दूसरे के पास काइट है। तो दूसरा सेंटेंस हम लिख सकते हैं कि a boy is playing with a ball, full stop. Start किया हमने कैपिटल से, एंड किया हमने फुल स्टॉप से। Is use किया, I N G use किया। तो इस तरीके से उनको सेंटेंसेस फ्रेम करने हैं। A boy is playing with a ball, ये लड़का, आ, बॉल के साथ खेल रहा है, दूसरा बच्चा क्या कर रहा है, काइट उड़ा रहा है। तो हम क्या करेंगे, a boy is flying a kite नहीं लिखेंगे, हम लिखेंगे another, another boy is flying a kite. तो सिर्फ काइट यहाँ तक लिख सकते हो और फिर फुल स्टॉप कर सकते हो, या फिर सेंटेंस को थोड़ा सा बड़ा करने के लिए हम क्या करेंगे, a boy is flying a kite in the sky. इस तरीके से भी लिख सकते हो। Then हमारा फोर्थ सेंटेंस क्या हो सकता है? हमने इस बॉय के बारे में लिख दिया, फिर इसके बारे में लिख दिया, हम लिखेंगे साइकिल के बारे में। साइकिल वहाँ पे साइड में गिरी हुई है तो हम लिखेंगे कि a bicycle is lying on the ground. A bicycle is lying on the ground. तो सेंटेंसेस फ्रेम करते समय स्पेलिंग्स बच्चों को याद होनी चाहिए। बाइस जो बेसिक जो स्पेलिंग होती है बॉय की या फिर bicycle, flying, playing, picture, park, इस तरह की स्पेलिंग भी ज़रूर से बच्चे को सिखानी चाहिए ताकि वो सेंटेंसेस लिख पाए। उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस हमारा क्या हो सकता है, हमने इन तीनों के बारे में लिख दिया। फिर हम क्या एक सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं और चीज़ें उन्हें ऑब्जर्व करनी है। क्या है, पार्क के अंदर एक बड़ा सा ट्री है, तो ये हम लिख सकते हैं there is a big tree, there is a big tree in the park. Park में एक बड़ा सा ट्री है। फिर the boys parents, हम यहाँ पे ट्री के नीचे कौन बैठा है उसके बारे में लिखेंगे। ट्री के नीचे ये बॉय के पेरेंट्स और एक डॉग बैठे हुए हैं, तो इस सेंटेंस को हम कैसे लिखेंगे, the boys parents are. यहाँ पे बॉय के बारे में हम बात कर रहे थे तो हमने इज़ का यूज़ किया, लेकिन यहाँ पे हम यूज़ करेंगे आर. आर वो क्या कर रहे हैं, sitting, sitting under a tree. Dog के बारे में भी साथ ही में लिख देंगे इसी सेंटेंस में, with a dog. The boy's parents are sitting under a tree with a dog. तो ये एक सेंटेंस हो गया। उसके बाद हम कुछ और चीज़ें ऑब्जर्व करेंगे। ट्री के बारे में लिख दिया, फिर और क्या बच्चों को दिख रहा है इसके अंदर, तो कुछ बर्ड्स है जो फ्लाई कर रहे हैं, तो उसके बारे में हम लिख सकते हैं कि birds are flying in the sky. तो देखा आपने, एक छोटे से पिक्चर से हमने सेवन सेंटेंसेस फ्रेम कर लिए। तो इस तरीके से आप अपने बच्चों को सेंटेंसेस फ्रेम करना, सेंटेंसेस लिखना सिखा सकते हो।
सो, कुछ स्पेलिंग ज़रूर से सिखाइएगा, कैपिटल से स्टार्ट करना है, एंड करना है फुल स्टॉप से, ये भी ज़रूर से सिखाइएगा। इज़ एंड आर का यूज़ करेंगे, फिर आई एन जी लगाएंगे, in, under, in the park, on, ये जो प्रेपोजिशन है उसका उनको अच्छे से यूज़ करना है। तो ये कुछ बेसिक सी चीज़ें अगर बच्चे को पता होगी तो वो आराम से सेंटेंसेस फ्रेम कर पाएंगे। तो अगर आप class 1 class 2 के बच्चों को सिखा सकते, सिखा रहे हो तो सिंपल शॉर्ट से छोटे-छोटे से सेंटेंस अगर वो फ्रेम कर लेते हैं तो दैट इज़ इनफ उनके लिए। क्लास 3 क्लास 4 के हिसाब से आप थोड़े से बड़े या थोड़े से लंबे सेंटेंस, या फिर अगर आपको यही सारे सेंटेंस पैराग्राफ के अंदर लिखने हैं तो उस तरीके से भी आप एक पैराग्राफ वाइज भी इन सेंटेंसेस को, अ, लिख सकते हो। So this is all about picture composition या picture Discription. आई होप कि मेरे इस वीडियो से आपकी ज़रूर से हेल्प हुई होगी। अगर इस वीडियो से आपकी कोई हेल्प हुई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बच्चों से ही रिलेटेड आपको बहुत सारे वीडियोस इस चैनल पर हमेशा मिलते रहेंगे। Thank you for watching the video. Bye bye.